जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने cg bsc nursing का एग्ज़ाम दिया है, इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा कि आपका काउंसलिंग जो है कब से स्टार्ट होगा और कितने मार्क्स, कितने रैंक वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। आप लोगों का रिज़ल्ट जो है आ चुका है छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग का, और छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग करने के लिए टॉप टेन कॉलेज कौन से हैं, बीएससी नर्सिंग का फ़ीस कितना होता है, किस तरह से आपका जो है सिलेक्शन होगा, किस तरह से काउंसलिंग किया जाता है, क्योंकि जो भी आपका सिलेक्शन होना है वो सब कुछ आपके काउंसलिंग के ऊपर ही डिपेंड करता है कि किस तरह से आप जो है काउंसलिंग कर रहे हैं, कैसे कॉलेज आप जो है सिलेक्ट कर रहे हैं, उसी के हिसाब से आपको जो है कॉलेज मिलेगा। तो गवर्नमेंट कॉलेज कितने हैं और प्राइवेट कॉलेज कितने हैं, कहाँ कहाँ जो है बीएससी नर्सिंग के लिए कॉलेज है और उस कॉलेज में जो है कितने सीटें हैं, आप लोगों को कम्प्लीटली डिटेल्स इस वीडियो में मिलेगा। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना, जिससे आप लोगों को संपूर्ण जानकारी इस एक ही वीडियो में मिल जाएगा। तो तो छत्तीसगढ़ में बात करते हैं बीएससी नर्सिंग के कॉलेज सीटों की। तो छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग के लिए टोटल आपका जो है चार हज़ार नौ सौ छः सीटें हैं, जिसमें आपके गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की बात करें तो चार सौ दस सीटें, प्राइवेट में अब प्राइवेट कॉलेज की हम बात करते हैं तो उसमें जो है चार हज़ार चार सौ छियानवे सीटें हैं। और परीक्षा में शामिल स्टूडेंट की बात करें तो चौबीस हज़ार सात सौ इक्यावन स्टूडेंट जो है शामिल हुए थे और उनमें सिर्फ उनचास सौ छः स्टूडेंट का ही सिलेक्शन हो पाएगा। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा और जिनका कम नंबर है उनका सिलेक्शन, तो वो स्टूडेंट सोच रहे हैं कि हमारा सिलेक्शन कहाँ से होगा। तो आपका सिलेक्शन होगा, आप लोगों का सिलेक्शन किस तरह से होगा ये काउंसलिंग के ऊपर डिपेंड करेगा। आपको मैं बताऊंगा कि आपको जो है काउंसलिंग किस तरह से करना है, कैसे करना है, जिससे आपको कॉलेज मिल जाए। अब मैं आपको बताता हूँ कि कितने नंबर, यदि आपके उतने नंबर बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो यदि जो स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग का एग्ज़ाम दिए, यदि आपका इतना नंबर बन रहा है, जो जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं उनका यदि पैंसठ से इकहत्तर यदि इतना नंबर आपका है तो आपका सिलेक्शन मान के चलिए कि आपका हंड्रेड परसेंट आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो साठ से पैंसठ नंबर यदि आपका है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एससी की बात करें तो एससी में आपका साठ से पैंसठ में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एसटी कैटेगरी की बात करें तो पचपन से साठ नंबर में आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। यदि इतना है तो आप में से हर एक स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। और ऐसा नहीं है कि जिनका कम नंबर है उनका सिलेक्शन जो है नहीं हो पाएगा, उनका सिलेक्शन भी होगा, लेकिन क्या है कि उनको जो है प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा। तो प्राइवेट कॉलेज भी इतने आसानी से नहीं मिलते, उसके लिए भी आपको काउंसलिंग करना पड़ता है। अब मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से गवर्नमेंट कॉलेज हैं, टॉप टेन कॉलेज कौन से हैं, फ़ीस कितना होता है, सीट कितना है।
तो बीएससी नर्सिंग के फ़ीस की बात कर लेते हैं, फ़ीस स्ट्रक्चर की। तो प्राइवेट नर्सिंग कॉलेज में दोनों सेमेस्टर करके आपका जो है सत्तर से नब्बे हज़ार रुपये आपका जो है फ़ीस होता है। वहीं गवर्नमेंट में यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आपको जो है बीस से पच्चीस हज़ार रुपये आपको देना पड़ता है और प्राइवेट में आपको जो है सत्तर से नब्बे हज़ार रुपये का शुल्क आपको लगता है। टोटल आपका जो है छत्तीसगढ़ में जो है बयासी नर्सिंग कॉलेज है, जिसमें सात गवर्नमेंट कॉलेज है, पचहत्तर जो है प्राइवेट कॉलेज है। दोनों में ही आपको स्कॉलरशिप मिलता है और स्कॉलरशिप कितना मिलता है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो एससी और एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं उनको स्कॉलरशिप की बात करें तो चौंतीस हज़ार रुपये जो स्कॉलरशिप मिलता है। जो बीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं उनको जो है उनतीस हज़ार रुपये जो स्कॉलरशिप मिलता है। तो स्कॉलरशिप का फॉर्म आपको अभी से अच्छे से तैयारी करके रख लेना है स्कॉलरशिप के लिए, जिसमें आपका आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आय के संबंध में शपथ प्रमाण पत्र, आपके रिजल्ट मार्कशीट, ये सभी चीज़ आपका होना चाहिए। फिर आप जो है स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं, आप आसानी से आवेदन कर पाएंगे। हम बात करें कि छत्तीसगढ़ में जो है बीएससी नर्सिंग के लिए टॉप टेन कॉलेज कौन से हैं, तो इसमें है आपका Gracious group of nursing college, Pratibha institute of nursing college Raipur, Srishti nursing college Patan Durg में, R I M S college of nursing Raipur हो गया, Hardik college of nursing Raipur, Jagadguru Shankaracharya nursing college Raipur, government nursing college Tikrapara Raipur. First number पर है आपका Shri Rawatpura Sarkar institute of nursing college in Dhaneli, Shri Balaji institute of nursing, Adarsh nursing institute. तो ये छत्तीसगढ़ में जो है बीएससी नर्सिंग के लिए टॉप टेन कॉलेज है, जहां से आप जो है कॉलेज कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से हैं, सात गवर्नमेंट कॉलेज। तो फर्स्ट है आपका पटेल कॉम्प्लेक्स फर्स्ट फ्लोर, ये आपका दुर्ग में। फिर है district hospital IPP training centre Rajnandgaon, आपका Belladonna road near BSNL office Raigarh में है, Namna ring road Ambikapur, Maharani hospital campus Jagdalpur, Gondapara Sadar Bazar Bilaspur और फर्स्ट है आपका medical college campus near red cross blood bank Raipur. तो ये छत्तीसगढ़ में जो है नर्सिंग करने के लिए टॉप टेन कॉलेज है, जहां से आप जो है नर्सिंग कर सकते हैं। अब आपके मैं कुछ टर्म्स एंड कंडीशन बताना चाहता हूँ बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड। बीएससी नर्सिंग का कुछ नियम इस तरह से होता है कि यदि आप जो है काउंसलिंग कर रहे हैं और उसमें यदि आपको कॉलेज मिल जाता है, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है, तो यदि आप उस गवर्नमेंट कॉलेज को छोड़ देते हैं और आप ये सोचेंगे कि मैं इस गवर्नमेंट कॉलेज को छोड़कर जो सात गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें से अन्य गवर्नमेंट कॉलेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ, चाहे करती हूँ, आप लड़के हो या फिर लड़कियाँ, सेलेक्ट करने के बारे में सोचते हैं, तो इससे क्या होगा, बीएससी बीएससी नर्सिंग का rule and regulation terms and condition ये कहता है कि आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। यदि आपको एक बार गवर्नमेंट कॉलेज मिल गई, यदि आप उस कॉलेज को छोड़ते हैं तो आप काउंसलिंग की प्रक्रिया से सीधा बाहर हो जाएंगे, आप जो है काउंसलिंग नहीं कर पाएंगे, काउंसलिंग की प्रक्रिया से आपको बाहर कर दिया जाएगा। वहीं यदि आपको शुरू में प्राइवेट नर्सिंग कॉलेज मिल जाता है और यदि आप उस कॉलेज को छोड़ देते हैं तो आप जो है सेकंड राउंड के काउंसलिंग करेंगे फिर से दूसरे प्राइवेट कॉलेज के लिए या फिर गवर्नमेंट के लिए, तो आप जो है काउंसलिंग कर सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज मिलने पर आपको जो है कॉलेज काउंसलिंग के प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाएगा। आपको उसी कॉलेज में एडमिशन लेना है जिस कॉलेज में आपको जो है सीट अलॉटमेंट हुआ है। और इसके साथ ही डीवीसी का भी इम्पोर्टेंट रोल होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जिसमें आपका सभी डॉक्यूमेंट जो है पूरा हंड्रेड परसेंट सभी डॉक्यूमेंट्स अच्छे से सबमिट होना चाहिए। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अगर कई स्टूडेंट ऐसा सोचेंगे कि मुझे कॉलेज चेंज कराना है, कॉलेज मिलने के बाद कॉलेज चेंज कराना, तो ऐसा होगा या नहीं? तो अगर वो सेम यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है तो अब तो आप कॉलेज चेंज करा पाएंगे। यदि वो कॉलेज स्वयं का यूनिवर्सिटी और उस कॉलेज के कॉलेज में कोई दूसरा कॉलेज अफिलेट नहीं है तो हम जो है कॉलेज चेंज नहीं करा पाएंगे। बीएससी नर्सिंग में आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रिपरेशन होता है। और आप लोग बोलेंगे कि बीएससी नर्सिंग के आ, चार साल में कौन कौन से सब्जेक्ट से जो है आपका पढ़ाई होता है, किस तरह से होता है, कितने नंबर आपका होना चाहिए जिससे आपका पासिंग मार्क बने। आप में से हर एक स्टूडेंट अगर कमेंट्स करेंगे कि बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड बीएससी नर्सिंग के बाद आपके पास बहुत ज़्यादा कैरियर ऑप्शन से जॉब अपॉर्चुनिटी सैलरी है। बीएससी नर्सिंग के बाद आपको स्टार्टिंग सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये जो है मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं और आप यदि कमेंट करेंगे तो आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई कर दूंगा और एक आप लोगों के लिए एक वीडियोस बना दूंगा। तो प्लीज़ जितना हो सके वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो thank you आप सभी लोगों का। इसी तरह से अपना प्यार और अपना सपोर्ट बनाए रखें। सो thank you आप सभी का।